आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरे YouTube channel CK Hindi Sagar में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अध्याय तीन का यह कवित्त नामक शीर्षक है, जिसका part -2 चलेगा। एक कवित्त आप लोग पढ़ चुके हैं, जिसमें बसंत ऋतु का वर्णन किया गया था बालक के माध्यम से। और यहाँ पे यह जो कवित्त है, इसमें पृथ्वी और आकाश के सुंदरता का वर्णन किया गया है। इसमें पूर्णिमा की चांदनी रात है और चार तारों से भरा हुआ आकाश है, उसकी सुंदरता का इसमें वर्णन किया जाएगा। पृथ्वी और आकाश में जो सुंदरता है उसका वर्णन किया, उसका वर्णन किया जाएगा इसमें। और पूर्णिमा की चांदनी रहेगी और रात चार तारों से भरा हुआ आकाश रहेगा, उसके सुंदरता का इसमें वर्णन किया गया है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अब प्रारंभ किया जा रहा है। फटिक शिलानी सौ सुधरयो सुधा मंदिर, उदधि दधि को सो अधिकाई, उमगे अमंद। कवि के कहने का अर्थ क्या है देखेंगे। चांदनी की चमक ऐसी लग रही है मानो किसी पारदर्शी पत्थर से पवित्र मंदिर का निर्माण किया जा रहा हो। देखिए प्रारंभ में क्या क्या जोड़ेंगे, चांदनी की रात ऐसी लग रही है। जैसा कि हमने बताया कि चांदनी की रात होगी और चाँद तारों से भरा हुआ आकाश रहेगा, उसका वर्णन किया जाएगा। वर्णन में पृथ्वी और, और आकाश दोनों रहेगा। तो व्याख्या प्रारंभ कैसे हुआ? चांदनी की रात ऐसी लग रही है मानो किसी, इतना जोड़े हैं क्योंकि व्याख्या ही चांदनी की रात का है, मतलब उजाला, उजरिया जिसे आप लोग कहते हैं। चांदनी की रात ऐसी लग रही है मानो किसी पारदर्शी पत्थर से पवित्र मंदिर का निर्माण किया जा रहा हो। इसका देखेंगे अर्थ क्या होगा। फटिक का अर्थ होता है पारदर्शी, शिलानी का अर्थ होता है पत्थर, सो का वह प्रयोग भाव के अनुसार, सुधार्यो निर्माण करना, सुधा पवित्र, मंदिर मंदिर। व्याख्या में कैसे बोलेंगे आप लोग समझ सकते हैं। फटिक शिलानी सौ सुधरयो सुधा मंदिर। चांदनी की चमक ऐसी लग रही है मानो किसी पारदर्शी पत्थर से पवित्र मंदिर का निर्माण किया जा रहा हो। अब आगे देखेंगे। उदधि दधि को सो अधिकाई उमगे अमंद। और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो। मतलब चांदनी की रात है और पृथ्वी पे कैसा, मतलब मतलब कि ये तो आकाश में ऐसा लग रहा है। अब देखिए जो पृथ्वी पर वह कैसा लग रहा है। और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर, दधी दही उदधि समंदर। देखिए दधी का अर्थ होता है दही, उदधि का अर्थ होता है समंदर, समुद्र जिसे आप बोलते हैं। सो वह अधिकाई अधिक, अमद तेजी से, तो अधिक तेजी से उमगे उमड़ने लगा हो, उमड़ने लगा हो यानी ऊपर नीचे। ठीक है, तो अधिकाई का अर्थ होता है अधिक, अमद का तेजी से, उमगे का अर्थ क्या होता है, उमंगे मतलब जोश यानी उमड़ना, उमड़ना यानी अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो। ठीक है, तो व्याख्या देखेंगे कैसे प्रारंभ करेंगे। और पृथ्वी पर, और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो। ठीक है, अब व्याख्या देख लेंगे फिर से, व्याख्या देख लेंगे फिर से आप लोग दो पंक्ति का देख लेंगे। चांदनी की चमक ऐसी लग रही है मानो किसी पारदर्शी पत्थर से पवित्र मंदिर का निर्माण किया जा रहा हो। क्या लग रहा है? चांदनी की चमक ऐसी लग रही है, चांदनी की चमक कर रहे हैं, कैसी लग रही है? जैसे किसी पारदर्शी पत्थर से पवित्र मंदिर का निर्माण किया जा रहा हो। और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर, और पृथ्वी पर, ठीक है, क्या, और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर, और पृथ्वी पर दही रूपी समुंदर अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो। ठीक है, और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो, उमड़ने लगा हो। आगे देखेंगे।
बाहर ते भीतर लो भीति न दिखाई देव। चांदनी की रोशनी, चांदनी की रोशनी, चांदनी की रोशनी घर के बाहर घर के भीतर साफ साफ दिखाई दे रही है, उसे रोकने वाला कोई दीवार दिखाई नहीं दे रहा है। देव मतलब कवि का नाम है देव। देखिए, बाहर ते भीतर यानी घर के बाहर घर के भीतर, लव यानी रोशनी, तो रोशनी किसकी है? चांदनी की रोशनी। ठीक है, चांदनी की रोशनी घर के बाहर घर के भीतर साफ साफ दिखाई दे रही है। साफ साफ हम जोड़े हैं क्योंकि रोशनी है तो दिखाएगा ही, और दिखाएगा तो साफ साफ दिखाएगा क्योंकि रोशनी है। तो आप इतने का व्याख्या देखेंगे, केवल इतनी की व्याख्या क्या है? चांदनी की रोशनी, लव का अर्थ क्या होता है? रोशनी। रोशनी किसकी है? चांदनी की। चांदनी की रोशनी घर के बाहर घर के भीतर साफ साफ दिखाई दे रही है और उसे रोकने वाला, इतना जोड़े हैं भाई, और उसे रोकने वाला कोई भी दीवार दिखाई नहीं दे रहा है। और उसे रोकने वाला कोई भी, इतना जोड़े हैं भाई, और उसे रोकने वाला कोई भी दीवार दिखाई नहीं दे रहा है। किससे? चांदनी की रोशनी को। चांदनी की रोशनी घर के बाहर घर के भीतर साफ साफ दिखाई दे रही है और उसे रोकने वाला कोई भी दीवार दिखाई नहीं दे रहा है। दिखाई है ना, दिखाई नहीं दे रहा है। अब आगे देखेंगे। दूध को सोफे न फैलो आंगन फरस बंद। और वह रोशनी और वह आंगन के फर्श पर, ठीक है, और वह क्या जोड़े हैं? और वह, वह मतलब कौन? चांदनी रोशनी। और वह आंगन के फर्श पर इस प्रकार फैली हुई है मानो दूध का फेन फैला हो। मतलब चांदनी की उजरिया है, उजरिया है तो एकदम क्या दिखेगा? एकदम दिखेगा कि सफ़ेद, ठीक है, एकदम सफ़ेद दिखेगा, जैसे दूध का फेन होता है सफ़ेद, तो वही चीज़ है। तो देखेंगे आप, आंगन फर्श बंद यानी आंगन के फर्श पर, फर्श बंद यानी फर्श पर, आंगन के फर्श पर क्या? और वह कौन? चांदनी की रोशनी। और वह आंगन के फर्श पर ऐसा दिखाई दे रहा है, और वह आंगन के फर्श पर ऐसा लग रहा हो, ऐसा लग रहा है मानो दूध का फेन फैला हो। ठीक है, व्याख्या ऐसे कर लीजिएगा। और वह आंगन के फर्श पर ऐसा लग रहा है मानो दूध का फेन फैला हो। आगे देखेंगे आप।
तारा सी तरनी थामे ढाड़ी झिलमिली होती। तारा सी, तारों तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है। तारा सी, तारों के समान, तारों से भरी हुई रात्रि ऐसे बोलेंगे व्याख्या में, ठीक है। तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार जोड़े हैं, इस प्रकार झिलमिला रही है। तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है, मानो कोई नवयुवती, मानो कोई नवयुवती आभूषण पहनकर नृत्य कर रही हो। मानो कोई नवयुवती आभूषण पहनकर नृत्य कर रही हो। कहने का अर्थ क्या है? देखिए, जैसे आकाश है, आकाश में रात के समय में तारा दिखाई देगा और वह झिलमिला रहा है, तो उसी को देखकर हमें ऐसा लग रहा है ना जैसे कोई स्त्री है, कोई लड़की है और वह हीरा और वह आभूषण पहनकर नाच रही है। तो इसी को हमको व्याख्या में बोलना है। व्याख्या देखेंगे कैसे बोलना है। तारा सी तरनी मतलब तारों के समान वह लड़की है, ठीक है। थामे ठाड़ी वह खड़ी होकर, ठीक है, थामे ठाड़ी वह वह आभूषण पहनकर खड़ी है, ठीक है। तामे ठाड़ी का इसका अर्थ है मतलब आभूषण से युक्त, आभूषण से युक्त है, ठीक है, आभूषण से युक्त होकर खड़ी है, आभूषण से युक्त होकर खड़ी है। अब इसको व्याख्या के अनुसार बोलना है। तामे ठाड़ी का मतलब क्या हो गया? आभूषण युक्त होकर खड़ी है। कौन? स्त्री। ये देख रहे हैं, इसका केवल प्रयोग होगा दूसरे, दूसरी बार जब हम बोलेंगे तब इसका प्रयोग होगा, ठीक है। तो तरनी थामे ठाड़ी का माने क्या, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? स्त्री, स्त्री आभूषण पहनकर खड़ी है। तो अब इसको व्याख्या के अनुसार बोलेंगे तो इसका क्या व्याख्या बनेगा आप लोग देखेंगे। तारों से भरी हुई रात्रि, देखिए ये पहले इसको बोलेंगे हम, पहले इनको बोलेंगे। तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है, ठीक है। देखिए, तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है, मानो कोई नवयुवती स्त्री, इतना जोड़े भाई, मानो कोई नवयुवती स्त्री। देखिए ये तरनी का अर्थ क्या होता है? नवयुवती स्त्री। मानो कोई जोड़े हैं बस, मानो कोई नवयुवती स्त्री आभूषण पहनकर, आभूषण पहनकर नृत्य कर रही हो।
झिलमिलाती का प्रयोग दो बार हुआ है, एक बार तारों के लिए और एक बार स्त्री के लिए। ठीक है, झिलमिलाना, झिलमिलाती, झिलमिली होती मतलब हिलना होता है। तो एक बार तो तारा हिलेगा और एक बार ये स्त्री हिलेगी। तारा हिलेगा तो आप समझ रहे हैं, और स्त्री हिलेगी तो स्त्री, इसका मतलब क्या हो गया, स्त्री नृत्य कर रही है। ठीक है, तो व्याख्या देख लेंगे फिर से, इस पंक्ति को ध्यानपूर्वक समझेंगे। तारों से भरी हुई रात्रि, तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है मानो कोई, इतना जोड़े हैं, मानो कोई नवयुवती स्त्री आभूषण पहनकर, मानो कोई नवयुवती स्त्री आभूषण पहनकर नृत्य कर रही हो। ठीक है, बात को समझ लेंगे फिर से। तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है मानो कोई नवयुवती स्त्री आभूषण पहनकर नृत्य कर रही हो। इसका प्रयोग दो बार हुआ है, एक बार तारों के लिए, एक बार स्त्री के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं, देखिए आगे। मोतिन की ज्योति मिलियो मलिका को मकरंद। ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो, ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो, या बेल के फूल से रस मिल गया हो, या बेल के फूल से रस मिल गया हो। देखिए अर्थ, मोतिन की ज्योति, मोती की ज्योति, तो व्याख्या में कैसा बोलेंगे, कैसे बोलेंगे, ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो, या बेल के फूल से, मलिका बेल के फूल, या बेल के फूल से रस मिल गया हो, मकरंद यानी रस। ठीक है, मलिका का अर्थ होता है बेल का फूल, मकरंद यानी रस, तब बेल के फूल से रस लगा देंगे, मिल गया हो। मिलियो का प्रयोग दो बार किया जाएगा, एक बार मोती का ज्योति के लिए, एक बार फूल का, एक बार बेल के फूल से, बेल के फूल से रस मिल गया हो इसके लिए। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा कि मिलना, मिलियो का दो बार प्रयोग करेंगे, एक बार इसके लिए, एक बार इसके लिए। ठीक है, तो व्याख्या देखेंगे। और ऐसा ल-, और ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो या बेल के फूल से रस मिल गया हो। अब आगे देखेंगे। आरसी से अंबर में आभासी उजारी लगे, दर्पण से दर्पण से आकाश देखने पर चमक के समान उजाला लग रहा है। दर्पण से आकाश को देखने पर, दर्पण से आकाश को देखने पर चमक के समान उजाला लग रहा है। कौन? आकाश। ठीक है। आरसी का अर्थ था दर्पण यानी शीशा। देखिए कर रहा है आरसी से अंबर में, कहने का मतलब कि दर्पण से यानी शीशा से आकाश को देख रहे हैं रात के समय में, मतलब पूर्णिमा का दिन है उस समय शीशा से आकाश को देख रहे हैं। आभा से यानी चमक के समान, उजारी लगे यानी उजाला लग रहा है। अब व्याख्या हम कैसे बोलेंगे, देखिए ध्यान दीजिएगा। दर्पण से देखने पर, दर्पण से देखने पर, दर्पण से, दर्पण से आकाश को देखने पर, ठीक है, दर्पण से आकाश को देखने पर या जोड़े हैं, ठीक है ना, देखने पर जोड़े हैं। दर्पण से आकाश को देखने पर चमक के समान उजाला लग रहा है। ठीक है, क्या आकाश क्या लग रहा है उजाला, आकाश एकदम उजाला लग रहा है, एकदम साफ दिख रहा है। ठीक है, कैसे देखने पर? दर्पण से देखने पर आकाश, यहाँ को हटा देंगे तो अच्छा रहेगा। ठीक है, दर्पण से देखने पर आकाश, ठीक है, दर्पण से देखने पर आकाश चमक के समान उजाला लग रहा है। यह व्याख्या सही रहेगा ऐसे। ठीक है, सब लोग ध्यान देंगे, फिर से ध्यान दीजिएगा। दर्पण से देखने पर आकाश, दर्पण से देखने पर, देखने पर जोड़े हैं, दर्पण से देखने पर आकाश चमक के समान उजाला लग रहा है। अब आगे देखेंगे। प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद, और चाँद मानो, और, और चाँद मानो, देखिए यहाँ से ध्यान दीजिएगा, और चाँद मानो प्यारी राधिका जी की परछाई लग रही हो, और चाँद मानो प्यारी राधिका जी की परछाई लग रही है। ठीक है, देख लेंगे अर्थ। चंद चाँद, व्याख्या में बोलेंगे और चाँद मानो, व्याख्या यहाँ से स्टार्ट होगा आखिरी पंक्ति का। और चाँद मानो प्यारी राधिका जी की परछाई लग रही है। ठीक है, सो माने वह, सो का अर्थ क्या होता है वह, देख लेंगे व्याख्या को फिर से।
और चाँद मानो प्यारी राधिका जी की परछाई लग रही है। विद्यार्थीगण, आप लोगों ने इसे विधिपूर्वक पढ़ा है, आप लोग इसे अच्छे से दोहरा लीजिए। दोहराने से आप भूलेंगे कभी नहीं। देखिए, जहाँ पे कठिन समय आता है वहाँ पे जोर दीजिएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक बार हम फिर से दोहरा दे रहे हैं, देख लीजिए एकदम अच्छे से, ध्यान दीजिएगा सभी लोग। चंद्रमा की चांदनी ऐसी लग रही है, क्या बोले, चांदनी ऐसी लग रही है, तो चंद्रमा ठीक रहेगा। चंद्रमा की चांदनी, चंद्रमा की चांदनी ऐसी लग रही है मानो किसी, चंद्रमा की चांदनी ऐसी लग रही है मानो किसी पारदर्शी पत्थर से पवित्र मंदिर का निर्माण किया जा रहा हो। और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर, और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर अधिक तेजी से, अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो। और पृथ्वी पर दही रूपी समंदर अधिक तेजी से उमड़ने लगा हो। चांदनी की रोशनी, चांदनी की रोशनी घर के बाहर घर के भीतर साफ साफ दिखाई दे रही है। चांदनी की रोशनी, देखिए यहाँ से, चांदनी की रोशनी घर के बाहर घर के भीतर साफ साफ दिखाई दे रही है। उसे रोकने वाला कोई भी दीवार दिखाई नहीं दे रहा है। वह आँगन के फर्श पर इस प्रकार फैला हुआ है। वह, वह मैं कौन? चांदनी रोशनी। वह आँगन के फर्श पर इस प्रकार फैला हुआ है मानो दूध का फेन फैला हो। आगे देखेंगे, तारों से भरी हुई रात्रि इस प्रकार झिलमिला रही है मानो कोई नवयुवती स्त्री, मानो कोई नवयुवती स्त्री आभूषण पहनकर नृत्य कर रही हो। और ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो। यह सब देखकर ऐसा लग रहा है, ऐसे बोलेंगे। और यह सब देखकर क्या बोलेंगे? और यह सब देखकर, तो व्याख्या अच्छा रहेगा। और यह सब देखकर ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो या बेल के फूल को रस मिल गया हो। और यह सब देखकर ऐसे बोलेंगे भाई, जो क्या जोड़ेंगे? और यह सब देखकर ऐसा लग रहा है जैसे मोती को ज्योति मिल गया हो या बेल के फूल को रस मिल गया हो।
और और दर्पण से आकाश देखने पर, और दर्पण से देखने पर आकाश, ऐसे बोलेंगे, ठीक है। और दर्पण से देखने पर आकाश, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, अच्छे से ध्यान दीजिए। स्टार्ट प्रारंभ अच्छा अच्छा से आना चाहिए, एकदम अच्छे से आना चाहिए प्रारंभ में। और दर्पण से देखने पर आकाश चमक के समान उजाला लगता है, उजाला लग रहा है, ठीक है, देख लीजिएगा अच्छे से। और और दर्पण से देखने पर आकाश, और दर्पण से देखने पर आकाश चमक के समान उजाला लग रहा है। और चाँद मानो, और चाँद मानो, ध्यान दीजिएगा यहाँ है, और चाँद मानो प्यारी राधिका जी की परछाई लग रही है। विद्यार्थीगण, आप लोग, आप लोगों ने व्याख्या को विधिपूर्वक पढ़ा है और इसका आनंद लिया है, और हमें, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को व्याख्या एकदम विधिपूर्वक आया है और जल्द ही आप लोगों के साथ अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।